Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे channel में। मेरा नाम rishi और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राशन कार्ड शिकायत के बारे में। दोस्तों, बिहार में राशन कार्ड से रिलेटेड बहुत सारे लोगों को बहुत तरीके का शिकायत होगा, लेकिन उनके शिकायत का किसी भी प्रकार का कोई सुनवाई नहीं होता था। लेकिन यहाँ पे बिहार सरकार ने एक बहुत ही अच्छा नियम निकाला है कि अब जो है राशन कार्ड से रिलेटेड जितने भी शिकायत हैं वो लोक शिकायत निवारण अधिनियम के अंतर्गत ला दिया गया। यानी कि इसके अंतर्गत अब आप जो है किसी भी प्रकार का आपका राशन कार्ड में किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम हो रहा है, कोई आपसे घूस मांग रहा है या फिर किसी भी प्रकार का आपको दिक्कत हो रहा है, तो अब आप ऑनलाइन घर बैठे उसका शिकायत कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आप शिकायत कीजिएगा तो उसका 100% आपको जो है निवारण होगा, उसका 100% जो है आपको सॉल्यूशन दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इसी के ऊपर बात करने वाले कि ये जो है नया नियम किस प्रकार से निकाला गया है और आपको किस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको आवेदन करना है, शिकायत के लिए आपको किस प्रकार से यहाँ पे आवेदन करना है। साथ में दोस्तों आपको यहाँ एक चीज बता दें कि यहाँ पे आपको किसी भी आपको किसी भी प्रकार का किस यहाँ पे प्रॉब्लम होता है किसी भी क्षेत्र में, यानी किसी भी विभाग में आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो उसके लिए भी आप यहाँ पे शिकायत दर्ज कर सकते हैं और आपके शिकायत का 100% यहाँ पे आपका सुनवाई होगा और आपके शिकायत का समाधान किया जाएगा। तो उससे पहले अगर आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे channel को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे एक जो है पेपर कटिंग पड़ा हुआ है। यहाँ पे बताया गया कि राशन कार्ड मामले में भी लोक शिकायत में सुनवाई, यानी कि यहाँ पे लोक शिकायत निवारण जो अभी आप मैंने आपको वेबसाइट दिखाया, यहाँ पे जो है पहले इसका सुनवाई नहीं होता था, बहुत सारे विभाग का सुनवाई होता था, लेकिन यहाँ पे जो है आपका राशन कार्ड का किसी भी प्रकार का सुनवाई नहीं होता था। इसी को लेकर यहाँ पे जो है बिहार सरकार ने अब जो है राशन कार्ड के लोक सेवा शिकायत में जो है यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है, यानी कि राशन कार्ड को भी इसमें जोड़ दिया है। यहाँ पे बताया गया कि राशन कार्ड से संबंधित शिकायत भी अब लोक शिकायत निवारण अधिकार ने कानून के तहत दर्ज की जाएगी। लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी इस मामले की सुनवाई करेंगे। इससे राशन कार्ड से संबंधित शिकायतों का त्वरित निराकरण हो सकेगा। इसके लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई राज्य कमेटी की बैठक में उक्त कानून में संशोधन के लिए आदेश देने का निर्णय हुआ है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है पहले आपका जो है लोक शिकायत निवारण जो होता था उसमें आपका जो है राशन कार्ड इंक्लूड नहीं था, उसमें आपको जो है राशन कार्ड से रिलेटेड यहाँ पे शिकायत नहीं कर सकते थे, लेकिन अब जो है आप राशन कार्ड से रिलेटेड भी शिकायत कर सकते हैं। और भी बहुत सारे विभाग के से रिलेटेड वहाँ पे आप शिकायत कर सकते थे, लेकिन राशन कार्ड से रिलेटेड शिकायत वहाँ पे आप नहीं कर सकते थे। अब दोस्तों आपको बता दें कि आप किस किस चीज़ों के लिए यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं राशन कार्ड से रिलेटेड। तो आप जो है यहाँ पे बताया गया कि अब राशन कार्ड बनाने, नाम में संशोधन करने आदि कोई भी समस्या किसी को भी किसी को होगी तो वो लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के समक्ष शिकायत कर सकता है। लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी मामले की सुनवाई कर शीघ्र ही समस्या का निष्पादन करेंगे। यानी कि आप जो है आप ऑफलाइन भी जो है लोक सेवा लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी जो हैं उनके पास आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं या फिर आप जो है ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अब दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे जो पहले ऑनलाइन नहीं होता था, लेकिन अब जो है ऑनलाइन ला दिया गया है। तो अब हम आपको बताते हैं कि आपको स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से यहाँ पे जो आवेदन करना है, अपना शिकायत किस प्रकार से दर्ज करना है। दोस्तों शिकायत दर्ज करने के लिए आपको जो इस वेबसाइट पे आ जाना है या फिर आपको सीधा गूगल में टाइप करना है बिहार लोक शिकायत शिकायत निवारण, ये आपको जो है लिख देना है। और यहाँ पे जैसे ही आप लिखते हैं, जैसे सर्च कीजिएगा तो आपको जो पहले ही लिंक ये मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऊपर में ही आपको लिंक मिल गया। तो इस लिंक पे क्लिक करके आप जो है इस वेबसाइट पे आ जाएगा। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नया परिवाद दर्ज करें, यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है एक अलग इंटरफेस खुलकर दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पे किसी भी प्रकार का शिकायत करने से पहले मैं आपको कुछ जानकारी दे देना चाहता हूँ कि यहाँ पे होने वाला जो शिकायत है उसका 100% यहाँ पे जो है आपको सॉल्यूशन मिलेगा, 100% आपको जो है समाधान मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार का फेक यानी कि किसी भी प्रकार का आपका कोई भी शिकायत नहीं है, आपका झूठ मूठ का आपने यहाँ पे शिकायत दर्ज कर दिया है तो आप पे जो है कार्रवाई हो सकती है। यानी कि आपको अगर परेशानी हो रहा है तभी आप यहाँ पे शिकायत कीजिए, आप ऐसे बेफालतू में यहाँ पे शिकायत दर्ज मत कीजिएगा। तो मैं जो है यहाँ पे मेरे पास किसी भी प्रकार का कोई शिकायत नहीं है, लेकिन मैं जो है यहाँ पे एक शिकायत दर्ज करने के लिए आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आपको जो शिकायत दर्ज करना है। शिकायत दर्ज करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आएगा। यहाँ पे आपको जो अपना मोबाइल नंबर डालना है और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो मैं जो है अपना मोबाइल नंबर डाल के जो है ओटीपी जनरेट कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप वहाँ पे ओटीपी डालकर सबमिट करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको जो है एक फॉर्म खुल के आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको करना क्या है, फिल करना है सबसे पहले पूरा। यहाँ पे सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है कि व्यक्तिगत यानी कि आपके खुद के साथ कोई प्रॉब्लम हो रहा है या फिर आपका जो कोई समूह है उसके साथ प्रॉब्लम हो रहा है या फिर आपका कोई संस्थान है उसके साथ प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद परिवादी का नाम यहाँ पे आप यानी कि आप अपना नाम लिख सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे आपके पिताजी का नाम लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है पूरा पता लिखना है, फिर यहाँ पे अपने गाँव का नाम लिखना है, फिर डाकघर लिखना है, फिर राज्य सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं राज्य यहाँ पे जो है बिहार सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो राज्य यहाँ पे आपको जो है बिहार सेलेक्ट कर लेना है। बिहार सेलेक्ट करने के बाद आपको दोस्तों बिहार सेलेक्ट करने के बाद आपको जो यहाँ पे जिला सेलेक्ट करना है कि आपको किस जिले में प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं जो है अपना जिला सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको जो है अनुमंडल सेलेक्ट करना है, यहाँ पे मैंने जो है अनुमंडल भी सेलेक्ट कर लिया। फिर आपका जो है अंचल यानी कि आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है, तो मैं जो है यहाँ पे अपना ब्लॉक भी सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको जो है थाना दर्ज करना है कि आपका किस थाने में आपका जो है एरिया पड़ता है। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, ईमेल आईडी आपको अपना देना है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर पहले से डला हुआ रहेगा, आपको जो यहाँ पे ईमेल आईडी देना है। यहाँ पे आपको जो अपना आधार संख्या डालना है, यानी कि आपका जो आधार कार्ड में आपका जो नंबर होगा वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पिन कोड डालना है और यहाँ पे अपना लिंक सेलेक्ट करना है कि आप पुरुष हैं, महिला हैं या तृतीय लिंग जो भी हैं, आप यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब नीचे जो आता है आप किसके बारे में शिकायत करना चाहते हैं और किस लिए शिकायत करना चाहते हैं उसके बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि परिवाद का विवरण यहाँ पे लिखें या चयन करें, यानी कि यहाँ पे आप लिख सकते हैं या चयन चूज, चूज कर सकते हैं, यानी चुन सकते हैं। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको जो लिखे ही आएगा यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको विभाग पूछा जाएगा कि आप जो है किस विभाग में यहाँ पे आप शिकायत करना चाहते हैं। तो पहले दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है बहुत सारा विभाग दिया हुआ था जो कि अभी भी दिया हुआ है, और लेकिन अब जो है आपको एक विभाग यहाँ पे और मिल जाएगा, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग। यानी कि आप अगर राशन कार्ड के लिए करना चाहते हैं तो आपको जो है यहाँ से शिकायत कर सकते हैं। अब जो है लाभ या राहत, तो यहाँ पे आपको जो है सेलेक्ट करना है कि आप जो है किस से संबंधित में करना चाहते हैं, यानी कि आपका क्या हुआ है, क्यों आप यहाँ पे शिकायत करना चाहते हैं। तो अधिप्राप्ति कार्यक्रम यानी कि आपका जो बनाने के लिए दिए थे वो आपका कोई प्रॉब्लम आ रहा है, या फिर आपूर्तिकर्ता सेवा प्रदाता यानी कि आपका जो किसी से जो आप डीलर से लेते हैं उससे प्रॉब्लम आ रहा है, जन वितरण प्रणाली से प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि जो डीलर है उससे कोई संबंधित शिकायत है। तो आपका जो भी शिकायत है या फिर राशन कार्ड में नाम जोड़ने या हटाने के लिए आपने दिया था और वो अभी तक नहीं हुआ है, तो उसके लिए भी आप जो यहाँ पे शिकायत कर सकते हैं। तो आपको कुछ भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे आपको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। आपको यहाँ पे कुछ भी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद संबंधित आप किसके संबंधित है, तो इसके ये किसके संबंधित है, तो अनु, अनुमंडल पदाधिकारी के संबंधित है आप देना चाहते हैं या फिर जिला आपूर्ति पदाधिकारी। तो आप जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे जो जिला आपूर्ति पदाधिकारी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको जो है यहाँ पे कार्यालय सेलेक्ट करना है कि यानी कि आपका जो कार्यालय है वो कहाँ पड़ता है, तो आपको अपना जिला ही सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद परिवाद का संक्षिप्त विवरण यानी कि आप जिसके कारण यहाँ पे शिकायत करना चाहते हैं उसके बारे में आपको जो है थोड़ा सा डिटेल में आपको लिख देना है कि आप क्यों यहाँ शिकायत करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखूंगा कि जो है मेरा रा, राशन कार्ड में मैंने नाम जोड़ने के लिए दिया था अपने फैमिली मेम्बर का, तो जो है मेरा नाम नहीं जुड़ा है, तो ये क्यों हुआ, तो ऐसे करके आपको जो है यहाँ पे लिख देना है, हिंदी या इंग्लिश कुछ भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको जो है मूल परिवाद की छाया पड़ती, यानी कि जब आपने नाम जोड़ने के लिए दिया होगा तो आपको किसी भी प्रकार का कोई रिसीविंग मिला है तो आपको जो है यहाँ पे पीडीएफ में आप जो है यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं एक एमबी से कम। अब यहाँ पे है कि दोस्तों क्या परिवाद पहले भी किया गया, क्या आपने पहले भी शिकायत किया, तो यस या नो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, या फिर पहले से किए गए परिवाद का आप जवाब प्राप्त कर प्राप्त है हाँ या नहीं आपको सेलेक्ट करना है। तो मैंने किसी भी प्रकार का नहीं किया है तो आपको नहीं नहीं कर देना है। उसके बाद अन्य यहाँ पे कोई अन्य सूचना जिसके जिसका आवेदन में उल्लेख करना चाहें, यानी कि आप और भी कुछ जानकारी यहाँ पे देना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद आपको जो प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको जो एक प्रीव्यू आएगा कि आपने जो भरा है वो पूरा आपको दिखाई दे देगा उसके बाद आपको नीचे सबमिट बटन दिखाई देगा, आपको जो सबमिट बटन पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार से आप जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको मैंने पहले भी बताया और फिर भी बता देता हूँ कि आपको किसी भी प्रकार का आपका अगर प्रॉब्लम नहीं है तो आप यहाँ पे बिल्कुल भी शिकायत ना करें, मैं आपको यही सजेशन दूंगा। तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से शिकायत कर लेना है। उसके बाद जो है होम पे आना है। दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया कि हंड्रेड परसेंट आपका शिकायत का जो है निवारण किया जाता है, हंड्रेड परसेंट आपका शिकायत का जो है सुनवाई होता है। तो आपको यहाँ पे आने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक मिल रहा है कि परिवाद अपील पुनरीक्षण की स्थिति जाने, यानी कि आपने जब वहाँ पे आवेदन किया जो आपको प्रिंट मिलेगा तो उसमें आपको एक नंबर दिया जाएगा। यहाँ पे आप उस नंबर से ट्रैक कर सकते हैं कि आपने जो यहाँ पे शिकायत किया है उसका स्थिति क्या है, यानी कि अभी वो कहाँ तक पहुँचा है, उसका क्या अभी स्टेटस है, वो आप हमेशा ट्रैक कर सकते हैं। और आपको जो है एक निश्चित समय के अंदर अंदर आपको जो है यहाँ पे शिकायत का निवारण कर दिया जाएगा, आपके शिकायत का जो है हंड्रेड परसेंट सुनवाई कर दिया जाएगा। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों कि पहले जो है राशन कार्ड इसमें नहीं था और बहुत सारे लोग हैं जो कि राशन कार्ड से रिलेटेड यहाँ पे मुझे कमेंट करते थे कि सर ये प्रॉब्लम मेरा है, मेरा ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ पे आप, आप लोग जो है जाकर यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार का आपका प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे अपना आवेदन दर्ज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।